वल्कम टू इंग्लिश बाबा चैनल क्लास 11 हिंदी अंत्रा बुक से चैप्टर नंबर 3 है टॉर्च बेचने वाले आज हम करेंगे इसके question answer तो जल्दी से वीडियो को like कर दो I hope children आपने वीडियो को like कर दिया है और अभी तक चैनल को subscribe नहीं किया तो subscribe कर दो so that आपको हमारे सारे updates मिलते रहें question number one देखिए लेकक ने torch बेचने वाली company का नाम सूरज चाप ही क्यों रखा तो question पूछ रहा है कि वो जो torch बेचने वाली company थी उसका नाम लेकक ने सूरज चाप क्यों रखा तो चिलन सूरज मतलब sun आपको पता है जब भी sunrise होता है तो सारा अंधेरा सारा अंधिकार वो है सब मिट जाता है है ना लेकिन जैसे ही रात आती है हमको सब कुछ दिखना बंध हो जाता है तो company का नाम सूरज चाप इसलिए रखा कि वो जो torch है वो रात में सूरज का काम करेगी अंधेरा होते हुए भी आपको रोश्णी देगी इसलिए तो answer कैसे लिखेंगे अपने words में जिस तरह सूरज के आने से अंधेरा दूर हो जाता है उसी तरह यह torch भी रात के अंधेरे को दूर कर देगी देख रहो यहाँ पर सूरज आया अंधेरा दूर हो गया torch आई और यह अंधेरा देख रहो इस आजमी के लिए यहाँ पूरा दिन दिन टाइप का हो गया इसलिए लेखक ने टॉर्च बेचने वाली कंपनी का नाम सूरच छाप रथा तो यह जो रेड रेड में है यह पूरा मैंने question से ही copy किया है next question पांच साल बाद दोनों दोस्तों की मुलाकात किन परिस्थितियों में और कहां होती है children अगर आपने एक दोस्त है वो महराज बन गया उसके हजारों लाकों फॉलिवर बन गये हैं खूब पैसा कमा लिया है बड़ी गाड़ी में घुमता है लोग उसके पैरों को हाथ लगाते हैं लेकिन जो दूसरा है वो एक छूटा सा काम कर रहा है वो टॉर्च बेचने का काम करता है गली ग करेंडिशनी अलग दोनों मैं से एक उबधेशक बन जाता है आवे तोलंग पैसे कव यहां पर यहां पर और महराजरु मनना मगय और दूसरा दोस्त और चूलों बेचने का का उन्होंने पीला है ना नारंगी कलर का वो औरेंज कलर का वो पहना होता है ज्यादा तर सिर्पे टीका वगएरा लगाया होता इस तरह से उसको सुनने वाले लाखोस रधालू आते हैं आज तो टीवी वगएरा पर भी लाइव टेली कास्त भी चलता है यूट्यूब चैनल भ कई पहला दोस्त मंच पर सुंदर रेश्मी वस्तरों में सजा बाटा था दो मंच पर बैटा हुआ था आपने देखा होका सादू महात्मा बड़े से उंचे से मंच पर बैटते हैं ठीक है उसकी लंबी। दाड़ी थी और पीट पर लंबे केश थे लंबी दाड़ी देख रहे हो केश मतलब बाल ठीक है उसके आगे हजारों नर्नारी सरद्धा से सिर जुकाई बैठे थे आपने देखा होगा जो सादू मात्मा प्रवचन सुनाते हैं तो हजारों लाखों सरद्धालू आते हैं इन फीलिंग आये ठीक है आपके मन में अंधेरा आये तो किस तरह से आप उसको दूर कर सकते हो भाव्य पुरुष ने कहा जहां अंदकार है वहीं प्रकास है इसका क्या तात्त परे भाव्य पुरुष मतलब वो वाला दोस्त जो अब महात्मा बन गया था चिल्डन इस इमेज को देखो आप क्या ये दोनों इमेज अलग-अलग जगे की नहीं बिलकुल एक ही जगे की है वहीं पर पेड़ खड़ा है एक जगे रात है और एक जगे दिन है तो चिल्डन अगर रात होगी तो दिन भी होगा और अगर दिन होगा तो रात भी होगा तो भाव्य उसने अपने प्रवचन में कहा कि जहां अंद्रकार है वही प्रकास है देख लिया इस चित्र में हमने जैसे हर रात के बाद सुभा आती है उसी प्रकार अंद्रकार के बाद प्रकास आता है है ना नाइट के बाद डे होता है डे के बाद नाइट होती है उसी प्रकार अंद् की टौर्च बेचने और सूरच चाप की फालो करते हैं कितनी जादा उसके लिए चढ़ाते हैं लेकर जो तो भाई सब्छाब बैचने वाला एक आम इंसान है लेकिन ये कोई आम इंसान नहीं इसके लिए लोग मतलब कुछ भी करने के लिए तयार हैें बस गुरू जी की एक जलक मिल जाये, कितना भी पैसाकों Councillor must ड्रूरू जी को चड़ाना पड़े जो भीतर के अंधेरी की टॉर्च बेशता है वह सिद्धु पुरुस है उनका इस्थान उच्छ होता है वहीं सूरच छाप टॉर्च बचने वाला व्यक्ति सड़क पर सामान बेचने वाले व्यक्तियों की तरह है एक साधारण इंसान है लेकिन ये जो कहा है जो टॉर्च बेचरा है वो बिल्कुल जो लोग सड़कों पर सामान बेचते हैं उनकी तरह से एक साधारण आज भी है चिल्टन आपके लिए हर क्वेश्चन के आंसर को में इतना सिंपल बनाने की कोशिश करता हूँ जिसमें बहुत मैंनत लगती है तो यार एक लाइक तो बनता है प्लीज अगर आपके दिल तक पहुँचे तो प्लीज एक लाइक जरूर कर देना मैं तीन तक काउंट करूँगा आपके एक लाइक से एक सब्सक्राइब से बहुत मूटिवेशन मिलता है वन टू थ्री सवाल के पाउं जमीन में गहरे गड़े हैं यहां उखडेंगे नहीं इस कथन से मनुश्की किस प्रवर्ती की और संकेत किया गया है एक्चली यह कहानी दो दोस्तों की हैं जो कि एक टाइम पर बहुत धरीब होते थे और वो दौनों यह सोचते थे कि पैसा कैसे कमाया जाया पैसा कैसे कमाया जाया लेकिन उसको कोई उत्तर नहीं मिलता इस चीज को चिल्टन हम आप जब एक्जाम में बैठते हो तो बहुत सारे क्वेश्चन होते हैं ठीक है अब सब्पोस करो अगर आपको फस्ट क्वेश्चन नहीं आ रहा तो क्या फस्ट क्वेश्चन का या हमसे ढूलते रहोगे और तीन हिंटे सी में बरबाद कर दोगे या थोड़ी दिर बाद ये सुचोगे कि चलियार ये नहीं आ रहा तो कम से कम ये तो करलू बचे हुए तो तो ऐसे ही ये दोस्त ये कहते है कि जब जिस सवाल का हमको जवाब मिली नहीं रहा तो उसमें समय वेस्ट करके क्या फाइदा कुछ और कर लेते हैं ठीक है तो उसका कोई फाइदा नहीं है तो यहां पर ये वाली बात कही गई है कि जो चीज हमसे नहीं आती हम उस चीज को क्या कर देते हैं नजर अंदाज कर देते हैं टाल मटोल कर देते हैं आनसर को समझ लिए दोनों दोस्तों ने पैसे कमाने की कई कोशिश हैंगी दोनों के मन में सवाल आता था कि पैसे कैसे कमाये जाएं बहुत कोशिश करने के बाद भी जब जब जवाब नहीं मिला तो उन मेंसे एक ने कहा कि ये को ये वाली आगे बढ़ो एसा इसलिए क्योंकि किसी अंसुल्जे सवाल में समय लगाना ब्यार्थ होता है अभी हमने यहाँ पर एक्जाम्पल दियाना कि अगर आप एक्जाम में बैठो यह वाला क्वेश्चन नहीं आ रहा तो आप आगे बढ़ोगे नेक्स व्यंग विद्या में सबसे धारदार है परसाई जी की रचना को आधार बना कर इस कथन के पक्ष में अपने विचार प्रकट लिए तो चिल्डर्न इस कहानी में लेखक जो है हरिश्चंकर परसाई जी नहीं और उन्होंने व्यंग किया एक ताना मारा है किस पे कि उनके जहासे में आ जाते हैं हलाकि सारे महत्मा सादू महत्मा ऐसे नहीं होते सच्चे भी होते हैं असली भी होते हैं लेकिन बहुत सारे नकली भी है लेके खरी संकर परसाई की रचना टॉर्च बेचने वाले एक व्यंग आत्मक रचना ये व्यंग कर रही है इस पार्ट म दिखाकर पैसे कमाते हैं और हमें ऐसे अंद्रविश्वास और पाखंडों से बचकर रहना चाहिए नेक्स्ट अब यह कह रहा है आश्या इस पस्ट किजिए मतलब मतलब बताओ आजकल सब जगए अंधेरा चाया रहता है रातें बेहद काली होती है अपना ही हाथ नहीं दिखाई देता है इसलिए हर इंसान के पास एक टॉर्च होना जरूरी है और इस तरह से कहके वह अपनी टॉर्च बेचता था सूरत चाहप टॉर्च बेचने वाला व्यक्ति के व्यक्ति इस पंक्ति से अभी पराई यह है कि रातें काली होने से सब जगए अंधेरा चाया रहता है और इतना अंधेरा हो जाता है कि आदमी को अपना ही हाथ नहीं दिखाई देता इसलिए अंधेरे से बचने के लिए सूरत चाहप टॉर्च खरीदे तो कहने का मतलब यह उसकी एक ट्रिक थी अपनी टॉर्च बेचने की नेक्स्ट प्रकास बाहर नहीं है उसे अंतर में खोजो अंतर में भुजी उस जोती को जबाओ तो याद होगा जो महात्मा बन गया था महात्मा क्या कहता था कि जो अंधेरा आ रहा है आपके जीवन में उसके लिए प्रकास ढूंडने कहीं बाहर मत जाओ ठीक है जिस प्रकार दिन के बाद रात आती और हर रात क दिन होता है उसी प्रकार से जो आपका अंधेरा आया है आपके जीवन में उसका प्रकास भी आपके मन में ही छुपा हुआ है सिद्पृष के इस प्रकरती से इस पंक्ती से यह पराय है कि आत्मा के अंधकार को दूर करने के लिए प्रकास की किरण हमें अंदर ही ढूंदन जब वो देखता है कि मेरे यार एक दोस्त जो सादू महत्मा बन गया यार उसने तो बड़ी कमाई कर ली इतना पैसा कमा लिया गाड़ी में चलता है नौकर रख रखे हैं ड्राइवर रख रखे हैं हजारों लोग इसके सरधालू बन गए तो भाई मैं जो प्रकास बेच रह सादू महत्मा बनने में हैं इसलिए वो ये वाली बात कहता है धंदा वाई करूंगा अपनी टॉर्च बेचूंगा बस कमपनी बदल रहा हूं लेखक ने सूरच छाप टॉर्च को नदी में क्यों फैंक दिया भाई जो वो परसन था जो टॉर्च बेचता था जब उसने द लेखक ने सूरच छाप टॉर्च को नदी में इसलिए फैंक दिया क्योंकि उसने सोचा कि इस टॉर्च बेचने वाले रोजगार से ज्यादा कमाई है नहीं हो रही क्योंना मैं भी अपने दोस्त की तरह संत की तरह ग्यान रूपी अंदकार को दूर भगाँ मैं भी लोगो बेच रहा है कोई ब्रश बेच रहा है कोई टॉर्च बेच रहा है वो कुछ अलग-अलग स्किल का यूज़ करते हैं नमबर वन एक तो उनका बोलने का तरीका बड़ा अट्रेक्टिव होता है ना दूसरा कस्टमर को अट्रेक्ट करने का उनके पास ग्रहागों का अकर्श में देखूंगा कितने बच्चे राइट आंसर देंगे सूरच चाप कंपनी क्या बेस्ती थी कैंडल बेस्ती थी टॉर्च बेस्ती थी बाइक बेस्ती थी या ना आप चाहो तो अपने आंसर में कॉमेंट में A B C या D लिग देना मैं समझ जाओंगा देखूंगा कितने ब